क्या होगा अगर आप omega-3 fish oil 30 दिन तक लगातार लें omega-3 essential है क्योंकि यह हमारा श्रीर बनाता नहीं है 70% तक जो population है वो देखा गया omega-3 की deficiency से जूज रही है और खास करके जो EPA type omega-3 है यह inflammation को कम करता है हमारे श्रीर में inflammation हमारे श्रीर के अंदर सूजन से ही सारी बुमारियां शुरू होती है चाहे हो जॉइंट में हो चाहे हो लेवर में हो चाहे हर्ट में हो चाहे पैंक्रियाज में होकर आपको डापी शुगर हो जाए तो यह inflammation को EPA type omega-3 कम करता है तो यह 70% लोगों के अंदर दिखा गया तो हमारे साथ calcium की absorption के साथ भी बहुत ज़्यदा प्रॉलम आयाती है क्योंकि जितना DHA type omega-3 का आपकी body के अंदर ज्यादा होगा उतना ही आपका body जो भी आप खाए पिएंगे उन सभी खाए पिएंगे वाली चीजों से calcium आपके शिरीर में बनाना और बढ़ाना शुरू कर तो fish oil के अंदर भी omega-3 तो होता है, core liver oil के अंदर भी omega-3 होता है, fish oil के अंदर DHA और EPA ये दोनो टाइप के omega-3 पाए जाते हैं और core liver oil की बात करें, इसमें भी DHA और EPA पाए जाते हैं पर जो ज़्यादा कारगर है, जो हमारे शिरीर को बमारियों सो बचाने का सबसे ज़्यादा काम करता है, वो core liver oil है क्योंकि fish oil के अंदर आपकी memory को बढ़ाता है, जो सर्च हुई है, fish oil जागर आप continue fish oil consume करना शुरू करेंगे, आपकी memory बहुत ज़्यादा बढ़िया हो जाएगी, तो ऐसा नहीं है कि fish oil का कोई benefit नहीं है core liver oil के अंदर vitamin A है, vitamin D है, तो इससे यह आपकी overall body को sport करता है, आपको जल्दी बमारियां नहीं आती है किसी भी तरह की, vitamin A आपकी आँखों की और brain की सेथ के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होती है, तो इसलिए core liver oil है, वो बहुत ज़्यादा essentially माना जाता है, तो fish oil और core liver oil मिलकर भी आप ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा beneficial, इसके effect देखने को मिलते हैं, deficiency symptom क्या होंगे, कि mega 3 आपके अंदर गम हो गया है, क्या कुछ आपको लक्षन आपकी body मिल सकते हैं, सबसे पहला जो mega 3 deficiency का जो लक्षन मिलता है, वो है dry eyes, आँखें आपकी सूखने लग जाती ह इनके अंदर पानी बनना बंदो हो जाता है, थोड़ी सी हवा से आँखों के अंदर लाली पनाने लगयाती है, redness रहती है, आपकी जब भी आँखों पे देखें, redness चाही रहती है, ला रहती है, कि आपके शरीर का कोई भी एक खास हिसा, वहाँ पे rough skin हो सकती है, तो ये omega 3 deficiency का एक symptom हो सकता है, arthritis आपको हो सकता है, बहुत सारी लोगों को omega 3 की deficiency होने के बाद arthritis से वो recover नहीं हो पाते, arthritis जोडों का दर्द है, joint pain है, osteoarthritis है, जोडों के दर्द की बुमारियां उनकी रुकती नहीं है, बढ़ती ही जाती है, तो ये आपको दिखता सकती है, arrhythmia के अंदर बहुत ज़्यादा ये काम करता है, अगर omega 3 आपके अंदर deficiency हो जाती है, तो आपका heart rate बढ़ने लग जाता है, आपकी जो cardiovascular health है, बहुत ज़्यादा गडबड होने लग जाती है दीरे-दीरे, क्योंकि omega 3 आपके अंदर blockage को clear करता है, heart की जो pumping capacity है, उसको बनाए रखता है, औ heart लंबे समय तक जवान बना रहता है, और उसके किसी भी हिसी में blockage या clot नहीं आती है, और जो high blood pressure है, उसके अंदर ही बहुत ज़्यादा कारगर है, omega 3 की जब deficiency हो जाती है आपको, तो आपका cholesterol बढ़ सकता है, lipid profile बढ़ सकती है, आपकी खास करके, जो LDL है, जो बुरे वाल cholesterol है, वो आपके अंदर बढ़ सकते हैं, और macular degeneration, बढ़ती उमर के साथ, हम भारत में जापने आस पास भी देखेंगे, कोई ना कोई ऐसा होगा, जिसकी cataract हो गया है, उसको मोतिया बंद हो गया है, आँखे कमजोर हो गी है, क्योंकि omega 3 deficiency से, बहुत जल्दी आँखों की ब इसके benefit क्या क्या मिलते हैं आपके, जैसे हमने EPA की benefit discuss किये, तो ऐसी DHA है, जिससे हमारा 20% brain भी बना होता है, तो ये calcium की absorption को बढ़ाता है, कि आप जो भी कुछ खाए पिएंगे, वहां से शरीर calcium कामना शुरू कर देता है, आपके बालों की सेथ अच्छी होने लगे जाती है बहुत सारे लोगों को बाल उनके रूखे रहते हैं, सुखे रहते हैं, फिजी हेर रहते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा कारेगर हैं, हर्ट की हेल्थ के लिए अगर आपको LVH की क्यों इस्यू चल लिए है, वेंडिकल हैपर ट्रॉफी चल लिए है, एकिकाडिया जै आपके जो नेल्स हैं, नाखुना, उनकी सेथ बहुत ज़्यादा खराब होने लग जाती है, तो उसको रेकवर करता है, और ओवराल आपका जितना भी हड्डियों का डांचा है, बोन स्केल्टन है, उसकी हेल्थ को ये बनाए रखता है, तो DHA टाइप का आपको मेगा 3 ले या फिश ओयल वाला, EPA और DHA मिल सके, जो आपकी बॉन को स्पोर्ट करें, आपकी मेमरी को स्पोर्ट करें, आपकी ओवराल हेल्थ को स्पोर्ट करें, आप बुमारीयं सो धूर रहें, तो जो वेजिटेरियन है, उनके लिए बहुत ही बड़ीया सोर्स है, सोयबीन, सोयबी आप अपनी डाइट में एड़ कर लें, दूसरा अमेगा 3 जो नेचरल वेजिटेरियन सोर्स है, वो है वालनट, अखरोट, अखरोट के अंदर दोस्तों, अमेगा 3 तो होती होता है, इसके साथ और भी बहुत सारे अशेंशिल फैटी एसल्स होते हैं, जो आपके इम्यून स सिस्टम को स्पोर्ट करते हैं, आपके लिवर को स्पोर्ट करते हैं और ब्रेन को स्पोर्ट करते हैं, तो आप अखरोट की दो से तीन गिरियां आप रात को विगो दें और सुबा उठकर इनको खा लें, तो ऐसे आप इसको रेगुलर्ली दो से तीन गिरियां तीन मीने त का मेगा 3 पाया जाता है और अलसी के बीजियों से आपकी हड्डियों की बुमारियां बहुत खास करके दूर होती है अगर आपको इंफ्रामिशन चल लिया है जोइंट्स की आपके घुटने की आपकी एड़ी की सर्वाइकल की कमर की तो आप लगबग आदा चमच बुनी हु में मिल जाता है जो भी मीट खाते हैं किसी भी हम एनिमेल का मीट खाते हैं उसके जो ऑर्गन्स हैं किड्नी हैं लिवर है स्प्लीन है उसके अंदर अमेगा 3 बहुत जादा होता है और जो लगबग फिश जो जंगली फिश जिनको बोल देते हैं जो फार्म पर्डूस नहीं हैं जो जंगली फिश हैं उनके अंदर भी मेगा 3 बहुत बड़ी आ होता है तो कोड लिवर अगर आपको और इंजन मिल जाए तो वह भी ले सकते हैं नौन वेजिके अंदर आ जाता है वेजटेरियन यह वाले जो तीन सोर्स हैं इनको लें तो इसके बिना भी मेरे चान पर हैं जाए वह बहुत सरे हेल्थ टॉपिक्स फर वीडियो जाया है चाहे वह घठी है चाहे वह अलर्जी आ चाहे अस्त्म है चाहे डेंट्यूमर चाहे किसी के हर्ट के वालों खराब थाहराड या रग्टीज चाहे वह आप इनके लिए काफी लंबे समय से दवाईया खा र झाल झाल